नमस्कार बहनों और भाइयों, आज का यह पॉडकास्ट एपिसोड शिवजी के पांच शक्तिशाली मंत्र महत्व लाभ और कारण इस नाम से है। आशा है आपको यह प्रसारण अच्छा लगेगा और इसकी सामग्री भी पसंद आएगी। चलिए शुरुआत करते हैं। शिवजी के पांच शक्तिशाली मंत्र। इस संसार में शांतिपूर्ण जीवन और आत्मिक शांति की प्राप्ति के लिए भक्ति और साधना का विशेष स्थान है। शिवजी के पांच प्रमुख मंत्र ऐसे ही साधना और भक्ति के एक महत्वपूर्ण अंग हैं। ये मंत्र न केवल आध्यात्मिक साधकों के लिए परम पावन हैं, बल्कि यह दैनिक जीवन में भी शक्ति और प्रेरणा का स्रोत बनते हैं। आइए जानते हैं इन मंत्रों के उच्चारण एवं अर्थ के बारे में विस्तार से। नमः शिवाय यह मंत्र संसार में सबसे अधिक प्रचलित और सस्वर गाया जाने वाला मंत्र है। इसका अर्थ है मैं शिव को नमस्कार करता हूँ या शिव को नमन करता हूँ। यह मंत्र पांच अक्षरों का होता है जो पंचभूतों, धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश का प्रतीक माना जाता है। महामृत्युंजय मंत्र। महामृत्युंजय मंत्र को रुद्र मंत्र भी कहा जाता है। इसका अर्थ है हम भगवान त्र्यंबक की आराधना करते हैं जिनकी महत्ती पूजा वस्तुओं जैसी नासिका है। हमें मृत्यु और बंधनों से मुक्ति दिलाएं और अमरत्व प्रदान करें। यह मंत्र रोग, दुख और भय से मुक्ति दिलाने वाला माना गया है। शिव तांडव स्तोत्र यह एक विशेष प्रकार का स्तोत्र है जो भगवान शिव के तांडव नृत्य की महिमा का वर्णन करता है। इस स्तोत्र का उच्चारण करने से व्यक्ति को सफलता और संपूर्णता की अनुभूति होती है। रुद्राष्टकम। रुद्राष्टकम एक अद्वितीय स्तोत्र है जो भगवान शिव की विशेषताओं का वर्णन करता है। इसका अर्थ है मैं उस शिव की स्तुति करता हूं जिनके द्वारा यह संसार शासित होता है। यह स्तोत्र दिव्य प्रेरणा और आत्मिक शांति प्रदान करता है। लिंगाष्टकम यह स्तोत्र लिंग पूजा का महत्व बताता है जो शिवजी के विभिन्न रूपों और उनकी महिमा का वर्णन करता है। इसका उच्चारण करने से साधक को आत्मिक उन्नति और मानसिक शांति प्राप्त होती है। इन मंत्रों का सही उच्चारण और समझ वाकई में तपस्या और भक्ति के मार्ग को सरल और सुरक्षित बनाता है। शिवजी के इन मंत्रों के माध्यम से व्यक्ति साधना की उच्चतम अवस्था को प्राप्त कर सकता है। मंत्र जप करने का महत्व। भारतीय संस्कृति में मंत्रों का एक विशेष और महत्वपूर्ण स्थान है। विशेषकर शिवजी के मंत्र धार्मिक और आध्यात्मिक दोनों ही दृष्टिकोणों से अत्यंत प्रभावशाली माने जाते हैं।
शिवजी के मंत्रों का जप मन और आत्मा को शांति प्रदान करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मन की अशांति, तनाव और चिंताओं से मुक्ति पाने के लिए ये मंत्र अत्यंत प्रभावशाली होते हैं। इनके नियमित जप से व्यक्ति को मानसिक और आत्मिक शांति प्राप्त होती है, जिससे जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। मंत्र जप एक साधना की प्रक्रिया है, जो व्यक्ति को ध्यानी अवस्था में ले जाती है। जब व्यक्ति एकाग्रता से शिवजी के मंत्रों का जप करता है तो उसकी सभी इंद्रियों को नियंत्रित कर लेता है और आत्मा को उच्चता प्रदान करता है। यह प्रक्रिया न केवल मानसिक सुकून देती है, बल्कि जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में भी सफलता प्राप्त करने में सहायक होती है, जैसे कि व्यक्तिगत, पारिवारिक और पेशेवर जीवन में। शिवजी के मंत्रों का जप करने के समय कुछ नियमों और विधियों का पालन करना अति महत्वपूर्ण है। सही उच्चारण और उचित अनुक्रमण के साथ मंत्र जप ही इसे पूर्ण और प्रभावशाली बनाता है। यह नियम ध्यान और प्राणायाम की प्रक्रियाओं की तरह ही महत्व रखते हैं। जब मंत्र जप नियमों और विधियों के अनुसार किया जाता है तो यह शिवजी की असीम कृपा का पात्र बनाता है और व्यक्ति की साधना को सफल और प्रभावशाली बनाता है। इस प्रकार शिवजी के मंत्रों का जप न केवल धार्मिक लाभ प्रदान करता है, बल्कि यह जीवन के हर क्षेत्र में भी व्यक्ति को आत्मविश्वास, शांति और सफलता प्राप्त करने में सहायक होता है। मंत्र जप से होने वाले लाभ और उनके कारण। शिवजी के मंत्रों का जप करना न केवल आध्यात्मिक लाभ प्रदान करता है, बल्कि इसके माध्यम से कई शारीरिक और मानसिक लाभ भी प्राप्त होते हैं। शिवजी के इन मंत्रों का जप करने से मानसिक शांति, ध्यान में सुधार और आत्मिक उन्नति होती है। आइए जानें कैसे। शारीरिक लाभों की बात करें तो महामृत्युंजय मंत्र का जप प्रमुख है। यह मंत्र न केवल बीमारियों से रक्षा करता है, बल्कि आयुर्वृद्धि, स्वास्थ्य की बेहतरी और हृदय रोगों के खतरे को भी कम करता है। इस मंत्र का नियमित जप करने से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है और व्यक्ति को दीर्घायु और स्वस्थ जीवन की प्राप्ति होती है। जब मानसिक लाभों की चर्चा होती है तो नमः शिवाय का मंत्र एक प्रतिष्ठित स्थान रखता है। इस मंत्र का जप मन को शांति और स्थिरता प्रदान करता है। यह चिंता, तनाव और डिप्रेशन जैसी समस्याओं को कम करने में सहायक होता है। इस मंत्र के निरंतर अभ्यास के द्वारा मन का द्वंद्व दूर होता है और व्यक्ति ध्यान में अधिक कुशल बनता है। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से शिव तांडव स्तोत्र का जप आत्मा को शुद्ध करता है और व्यक्ति को मोक्ष की ओर अग्रसर करता है।
इसकी वाक्य विन्यासिक संरचना और गूढ़ अर्थ ध्यान प्रगति और आध्यात्मिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इस मंत्र के नियमित जप से व्यक्ति का ध्यान केंद्रित होता है और आत्मविकास का मार्ग प्रसारित होता है। मंत्र जप के माध्यम से व्यक्तियों को तनाव कम करने का सीधा संबंध हृदय की बेहतरी से है। वैज्ञानिक अध्ययन बताते हैं कि नियमित मंत्र जप करने से कार्डियोवास्कुलर स्वास्थ्य में सुधार होता है। विशेष रूप से महामृत्युंजय मंत्र और नमः शिवाय का जप मन और शरीर में एक संतुलन बनाए रखता है, जिससे तनाव के स्तर में कमी आती है और हृदय स्वस्थ रहता है। शिवजी के इन मंत्रों का जप न केवल उनके भक्तों के दर्शन और विश्वास को मजबूत करता है, बल्कि जीवन के कई पहलुओं में भी सुधार लाता है। इन मंत्रों का नियमित अभ्यास व्यक्ति के जीवन में स्वास्थ्य, मानसिक शांति और आध्यात्मिक विकास की प्राप्ति सुनिश्चित करता है। बस आज का एपिसोड यहीं समाप्त करते हैं। अगली बार फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। यदि हमारा यह प्रयास आपके हृदय को कहीं स्पर्श कर जाए तो आभार रूप में आप इसे शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।